वंदे मातरम साथियों, Assistant Professor के भर्ती हैं, इसमें लगातार आपके क्वेश्चन आ रहे हैं और मैंने जैसे आपको सभी को बताया था कि जैसे ही आपके क्वेश्चन आएंगे उनका समाधान करने का मैं प्रयास पूरी तरह से करूंगा। तो आज की जो Assistant Professor भर्ती हैं, अभी तक सर्वाधिक क्वेश्चन आए हैं कि एक तो आयु सीमा क्या है, एक क्या है कि शैक्षणिक योग्यता है वो क्या है। ये शैक्षणिक योग्यता बड़ा क्वेश्चन है और आवेदन कौन कर सकता है, यानी नेट सेट पहले से है, पीएचडी है या पीएचडी नहीं है, नेट सेट नहीं है, कौन कर सकता है, कैसे कर सकता है, इस पे हम पूरी बातचीत इस अपने सेशन में करेंगे। पूरी तरह से हमारी बातचीत रहेगी वो इन्हीं क्वेश्चंस के आधार पे रहेगी और लास्ट में आप सभी साथियों के क्वेश्चन हैं वो भी मैं लूंगा। हालांकि समय समय पर जैसे जैसे क्वेश्चन आते जाएंगे वैसे वैसे क्या है कि मैं आप से रूबरू होता रहूंगा। सबसे पहला तो साथियों कि अपने देखें कि हमारा पहला जो क्वेश्चन है वो है आयु सीमा से संबंधित, कि आयु सीमा है वो हमारी क्या हो। अब इस पे आप का मैं समझता हूं कि बाद में कोई भी किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन नहीं रहेगा। मैं सारी चीजें आपको क्लियर करता हुआ चलूंगा और अच्छी तरह से क्या है कि समझाता हुआ चलूंगा कि यहां अपने को ध्यान रखना है कि जो हमारी आयु सीमा है, आयु सीमा एक तो अपने को ध्यान रखना है कि हमारी जो डेट रखी गई है ना वो एक सात दो हजार तेईस रखी गई है। एक सात दो हजार तेईस को हमारे क्या होना चाहिए, अच्छी तरह से क्लियर करते हुए चलेंगे मित्रों कि एक सात दो हजार तेईस को आपकी न्यूनतम आयु है, न्यूनतम आयु ये क्या है कि ये कितनी होनी चाहिए और अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए, फिर इसमें किस तरह से छूट दी गई है सभी के लिए और कैटेगरी वाइज सभी के लिए भी छूट है, चाहे जनरल के हैं उनके लिए भी छूट है और कैटेगरी वाइज भी छूट है, उनकी हम चर्चा करेंगे। ठीक है, अब यहां अपने को देखना है कि न्यूनतम जो आयु है मित्रों ये है इक्कीस वर्ष और अधिकतम जो आयु है ये है चालीस वर्ष। अब देखिए इसमें एक बड़ा अपवाद है। अपवाद क्या है कि इस जो विज्ञप्ति में जब आप स्टडी करोगे, विज्ञप्ति में आपको अगर जरूरत हुई तो दिखा भी दूंगा, यहाँ पैनल में है कि इसमें चीज एक चीज है, इसमें एक चीज ये लिखी हुई है कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस यानी क्या है कि 31 दिसंबर 2020 को जो व्यक्ति क्या था, एलिजिबल था, एलिजिबल था, योग्य था, ये कह दें एलिजिबल था इसके लिए, कब? 31 दिसंबर 2020 को एलिजिबल था Assistant Professor की भर्ती के लिए, यानी न्यूनतम आयु उसकी क्या थी, 21 वर्ष थी उस टाइम, और अधिकतम 40 वर्ष थी, यानी पूरे 40 साल ही बली थे। तो उस कह कि वो व्यक्ति है, ये व्यक्ति क्या है, ये व्यक्ति 31 दिसंबर 2024 तक जितने भी एग्जाम होंगे उनमें भी एलिजिबल रहेगा। इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखना है क्योंकि हम अपने एक एक करके पढ़ते जाएंगे, एक एक करके सारी चीजों को क्लियर करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो 31 दिसंबर 2020 को एलिजिबल था, वो आज भी एलिजिबल है। कहने का मतलब 31 दिसंबर आगे आ रहा है, 24 वाला, 24 वाला 31 दिसंबर है, 23 वाला नहीं है, तो वो 4 साल तक एलिजिबल रहेगा। ये एक कह के सर्कुलर जारी किया गया था हमारे, और उसी सर्कुलर के अनुपालना में विज्ञप्ति में ऐसा दिया गया है। इतना क्लियर है? यानी इतना क्लियर है ना? एक साथ ही करें, सिलेबस कब तक आएगा? सिलेबस आया हुआ है, अब वेट नहीं करें, सिलेबस में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होगा, जो है उसे अच्छी तरह से तैयारी में लग जाए, है ना। तो ठीक है, अभी आपके मैं क्वेश्चन लूंगा, बाद में कमेंट अभी मत करना। अब देखो ये इतना हो गया, इतना समझ में आया होगा कि इस तारीख तक ये चाहिए और इस तारीख को एलिजिबल थे वो भी एलिजिबल है, ठीक है। दो बातें इसके बाद में अपने को ध्यान रखना है कि छूट, अब छूट का जो प्रावधान है वो क्या है, छूट है, इसमें आप ये ध्यान रखें कि छूट हमेशा ही क्या होती है, छूट हमेशा ही अधिकतम आयु में होती है, न्यूनतम आयु में नहीं, अधिकतम आयु में होती है, ध्यान रखना है, न्यूनतम में कभी भी छूट नहीं होती, ये ध्यान रखिएगा अच्छी तरह से। अब देखिए छूट में सामान्य अगर महिला है, सामान्य क्या है, महिला है, तो उसे 5 वर्ष की छूट है, 5 वर्ष की छूट है, यानी वो क्या है, 40 प्लस 5 यानी 45 वर्ष तक क्या कर सकती है, 45 वर्ष की आयु तक वो यह इसके लिए आवेदन कर सकती है अगर वो है तो, ठीक है। सेकंड क्या है, सेकंड हमारा एससी है, एसटी है, ओबीसी है, एमबीसी है, ठीक है। ये जो कैटेगरीज है, इन जो कैटेगरीज है, इन कैटेगरीज में जैसे मेरे पास विज्ञप्ति भी पड़ी है यहाँ, इसमें कोई कैटेगरी छूट ना जाए, अपने उसको और कंफर्म कर लेते हैं, है ना। इसमें क्या है, SC, SC, ST, OBC, MBC और ईडब्ल्यूएस। कौन सा ईडब्ल्यूएस है, इसको भी यहाँ सम्मिलित किया गया है, ये ध्यान रखना है। ईडब्ल्यूएस पहले सम्मिलित नहीं था, ईडब्ल्यूएस को सम्मिलित किया गया है। इनको पांच वर्ष की छूट है। किसके? इसके पुरुष अभ्यर्थी को, पुरुष है इन्हें पांच वर्ष की छूट है, यानी पैंतालीस वर्ष तक दे सकते हैं। इसी तरह से हमारा क्या है कि ये सभी कैटेगरी हैं, इनकी जो महिला है, इन कैटेगरी की महिला है, इन्हें दस वर्ष की छूट है, दस वर्ष की छूट है, यानी क्या कर सकते हैं, पचास वर्ष की आयु तक क्या कर सकते हैं, वो ये दे सकते हैं। और अपने को ये ध्यान रखना है साथियों कि अगर कोई हमारी बहन विधवा है, परित्यक्ता है या तलाकशुदा है, यानी इन कैटेगरी में से कोई है, तो अपने को ये ध्यान रखना है कि इनकी अधिकतम आयु नहीं है, ये कितने भी साल की है वो क्या है, वो इसके लिए अप्लाई कर सकती हैं, ये ध्यान रख लेना है, ठीक है। इसके बाद में ये तो सामान्य सी चीजें होगी, आप सभी को पता ही रहता है। अभी मैं क्वालिफिकेशन पे भी आऊंगा। प्रतिरक्षा सेवा के जो हमारे अधिकारी हैं, प्रतिरक्षा सेवा से जुड़े हुए हमारे क्या है कि देशभक्त नौजवान हैं, इनको क्या है अधिकतम आयु में पंद्रह वर्ष की छूट है, पंद्रह वर्ष की इनको छूट है। ये मोस्टली कैटेगरी है जो हमें प्रभावित करती है, ठीक है। तो इनके बारे में ये अपनी जानकारी थी। इसके बाद हमारा क्या है कि ये सेकंड क्वेश्चन अपने देखते हैं। हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है, इस दूसरे क्वेश्चन को हम देखते हैं। अभी देखिए हमने क्या देखा, अभी तक हमने इस पे बात की है, यानी आयु सीमा क्या होनी चाहिए, आयु सीमा क्या होनी चाहिए। अब हम सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि शैक्षणिक योग्यता क्या हो। इसको लेकर अभ्यर्थी है वो कंफ्यूजन की स्थिति में है। आप सभी साथियों के कमेंट्स आ रहे हैं, कमेंट्स एक बार रुक के करें, पहले आप अच्छी तरह से इनको क्लियर कर लें, और क्लियर होने के बाद भी आपके संशय रहें तो आप क्वेश्चन जरूर कीजिएगा, मैं आप सभी के कहे कि सभी के उत्तर दूंगा। शैक्षणिक योग्यता, शैक्षणिक योग्यता सबसे बड़ा मुद्दा है, इसको लेकर अभ्यर्थी हैं वो कंफ्यूजन की स्थिति में है। यहां अपने को ध्यान रखना है कि शैक्षणिक योग्यता है उसमें क्या है। शैक्षणिक योग्यता में अब आवेदन कौन कर सकता है, ये अगर मैं थोड़ा पहले बता दूं तो ज्यादा ठीक रहेगा मेरे हिसाब से, क्योंकि फिर शैक्षणिक योग्यता पे क्या है हम आ जाएंगे। आवेदन कौन कर सकता है ये पहले देख लीजिए ताकि क्लियर हो जाएगा, फिर हम शैक्षणिक योग्यता पर डिटेल से चर्चा कर लेंगे। कौन कर सकता है, ये बड़ा क्वेश्चन है, बड़ा लाजमी सा क्वेश्चन है और ये हमें पता होना चाहिए हर एक अभ्यर्थी को। बहुत से अभ्यर्थी तो इस कारण तैयारी नहीं करते, अपने फॉर्म भी नहीं भरते कि उन्हें लगता है कि हम एलिजिबल नहीं है। आवेदन कौन कर सकता है, सबसे पहला तो ये अपने को ध्यान रखना है कि आवेदन कर सकते हैं वो आप कर सकते हैं। आप कौन, जो पीजी फाइनल ईयर में, पीजी फाइनल ईयर में अध्ययनरत है, पीजी फाइनल ईयर में अध्ययनरत जो व्यक्ति हैं ये क्या कर सकता है कि कर सकता है आवेदन। आज की स्थिति में फॉर्म भरने तक की स्थिति में यही है कि आवेदन कौन कर सकता है। ठीक है, अब हमें योग्यता, योग्यता है, शैक्षणिक योग्यता है, योग्यता अपने आगे देख रहे हैं शैक्षणिक योग्यता कि शैक्षणिक योग्यता है वो कौन है। शैक्षणिक योग्यता हमारी क्या होनी चाहिए, शैक्षणिक योग्यता हमारी होनी चाहिए पीजी प्लस नेट या सेट या पीएचडी, इनमें से कोई एक, और पीजी, पीजी भी कितने, पचपन प्रतिशत अंक के साथ। अभी अपने शैक्षणिक योग्यता डिटेल में बात कर रहा हूं, ये कब होनी चाहिए, ये आपकी होनी चाहिए इंटरव्यू तक, इंटरव्यू तक होनी चाहिए। और इंटरव्यू कब होगा, इंटरव्यू होगा दो हज़ार चौबीस, पहले नहीं होगा। तो आप अगर आज के दिन में अभी फिलहाल क्या है फाइनल में अध्ययनरत हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। नेट सेट बाद में होती रहेगी, बाद में मौके आ रहे हैं, होती रहेगी, ये आपको ध्यान रखना है। अब अपने इस पे बात कर लेते हैं शैक्षणिक योग्यता पे। तो शैक्षणिक योग्यता है, इसमें हमें क्या क्या चाहिए। नंबर एक तो आपको ध्यान रखना है, इसको देखिए अच्छी तरह से आप देख लीजिए, बाद में ऐसा नहीं है कि आपके क्वेश्चन बचे। पीजी, पीजी कितने अंक के साथ? पचपन प्रतिशत अंक के साथ। अब यहां एक ये ध्यान रखना है कि पीजी में पचपन प्रतिशत किसको चाहिए? सामान्य वर्ग, सामान्य वर्ग है इनको चाहिए। किसको? सामान्य वर्ग को। ये जनरल कैटेगरीज है, जनरल कैटेगरीज है, इन जनरल कैटेगरीज को ये चाहिए, अपने को ये ध्यान रखना है। इसके बाद में देखिए, इसमें मैं विज्ञप्ति सहित आपके साथ बात कर रहा हूं ताकि कोई भी संशय हमारे दिमाग में नहीं रहे इसको लेकर। तो विज्ञप्ति में हालांकि मैं पैनल में भी दिखा सकता हूं, बाकी विज्ञप्ति आप सभी के पास अवेलेबल है। इसमें देखिए, आप जब भी देखेंगे योग्यता में तो ऊपर ये योग्यताएं लिखी हुई हैं, यहाँ लिखी हुई है, फिर नीचे यहाँ इस चीज को पढ़िएगा आप। नीचे वाले क्या है, कैटेगरीज है, इनको आप पढ़िएगा। और यहाँ अपने को ध्यान रखना है कि इसमें अपने को क्या चाहिए, इसमें अपने अगर क्या है एससी में है, अगर अपने एसटी में है, अगर अपने ओबीसी में है, अगर हम एमबीसी में है, ठीक है, एक और कैटेगरी ईडब्ल्यूएस है या नहीं है ये देखने पड़ेगा इसमें, है ना। इसमें ईडब्ल्यूएस नहीं है, ये आप ध्यान रखना है। एससी है, एसटी है, एमबीसी है, ओबीसी है। और क्या है कि अपने को यहां ये ध्यान रखना है कि ये कैटेगरीज है प्लस हमारे जो दिव्यांग साथी हैं किसी भी रूप में, कौन दिव्यांग जो हमारे मित्र हैं, ये सभी इनको क्या है पीजी, पीजी में पचास प्रतिशत अंक चाहिए। पचास प्रतिशत अंक के साथ जिन्होंने पीजी कर रखी है वो भर सकते हैं, ये आपको ध्यान रख लेना है मित्रों, ठीक है। इतना क्लियर है, यानी पीजी वाला मामला क्लियर है ना कि पीजी में जनरल में पचपन प्रतिशत, ये कैटेगरीज में से किसी में आप हैं तो आपको पचास प्रतिशत चाहिए। पीजी अभी कंप्लीट हो जरूरी नहीं है, आप फाइनल में भर सकते हो, पर जब इंटरव्यू तक आपको चाहिए तो आप ये करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद में एक क्वेश्चन अभ्यर्थियों का रहता है यूजी का। यूजी में कोई भी यानी ग्रेजुएशन में, स्नातक में कोई भी परसेंटेज नहीं चाहिए, कोई भी उल्लेख इसमें नहीं किया गया है, किसी प्रकार का उल्लेख नहीं है, पहले था, पिछली बार था, इस बार नहीं है। यानी आपको केवल पीजी में चाहिए। और पीजी के साथ क्या चाहिए, आप नेट, सेट, इनमें से कोई भी एक डिग्री या पीएचडी हो, और कब तक हो, ये हो आपका इंटरव्यू तक। ये मैं बार बार बोल रहा हूं, जोर दे के बोल रहा हूं, ताकि आपके सभी अभ्यर्थी हैं इनकी चीजें क्लियर हो जाएं। ये इंटरव्यू तक होगा मित्रों, और इंटरव्यू तक का होगा जो, ये अपने को ध्यान रखना है कि ये इंटरव्यू आपका 2024 में होने जा रहा है, पहले किसी भी हालत में नहीं होगा। तो 2024 तक आपको क्वालिफिकेशन चाहिए, वो आपकी पूरी हो जाएगी, ठीक है। तो अपने ये तीन मुद्दों पर मेन बात की है। आज क्या है कि शाम को सात बजे मैं लाइव आऊंगा, और उस सात बजे के लाइव में जो पेपर थर्ड है सभी के लिए अनिवार्य है, उसकी प्रभावपूर्ण तरीके से तैयारी हम कैसे कर सकते हैं उस पे बातचीत करेंगे। क्या है, उसकी प्रभावपूर्ण तरीके से तैयारी हम कैसे कर सकते हैं उस पे फुली डिटेल्ड बात करेंगे। अभी आपकी कोई भी क्वेश्चन है तो हम बात कर सकते हैं। हाँ जी, एक साथी कह रहे हैं गुड एकेडमिक रिकॉर्ड क्या है? कुछ भी नहीं है गुड एकेडमिक रिकॉर्ड, ये है गुड एकेडमिक, पहले नाम दे दिया था वो उस समय होता था, अब नहीं है। गुड एकेडमिक अब नहीं है, ये ध्यान रखना है। पीजी में पचपन प्रतिशत चाहिए आप अगर, अगर क्या सामान्य वर्ग से हैं, अगर आप एससी, एसटी, ओबीसी, एमबीसी या दिव्यांग हैं तो आपके पीजी में पचास प्रतिशत चाहिए, बस यही क्वालिफिकेशन है परसेंटेज के मामले में, और कहीं भी कोई भी परसेंटेज नहीं मांगा गया है, इस चीज को आप अच्छे से देखें। हाँ जी, एक साथी कह रहे हैं कि दिव्यांग कैटेगरी में हमारी कोई वैकेंसी नहीं है तो हम फॉर्म कैसे डालें? देखिए आप उसमें दूसरी कैटेगरी में डाल सकते हैं, जनरल दिव्यांग में नहीं है तो आप जनरल में डालिए, अपने सब्जेक्ट पे भरिए फॉर्म, ठीक है। अपनी और भी आपकी कैटेगरी होगी जैसे ओबीसी, एसटी, एससी जो भी आपकी है उस कैटेगरी में जाइए सर। और साथी क्या कह रहे हैं कि अभी नेट नहीं है, फॉर्म भर सकते हैं क्या? यही तो मैं बार बार बता रहा हूं आप साथियों को जागरूक करने के लिए कि क्या कर सकते हैं, क्या कर सकता है, कौन भर सकते हैं। ये देखो पीजी फाइनल ईयर में जो अध्ययनरत व्यक्ति हैं वो फॉर्म भर सकता है, ये हमें ध्यान रखना है। ये जो आपको डिग्रियां चाहिए ये इंटरव्यू तक चाहिए, इंटरव्यू 2024 में होगा तब तक आपकी पूरी हो जाएगी, ठीक है। अब बताएं एनसीईआरटी वर्ल्ड History स्टडी कर सकते हैं क्या? कुछ भी कीजिए वो आपकी मर्जी है, बाकी एनसीईआरटी तो आधार रहता है, निश्चित तौर पे करनी चाहिए। हाँ जी, इसके बाद में सर मेरी डेट ऑफ बर्थ 2003 है, फॉर्म भर सकती हूँ क्या? अब देखिए 2003 है तो आप ये देखिए कि आप 21 वर्ष के पूर्ण हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, कब 21 वर्ष के पूर्ण हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, कब हो रहे हैं, ये देखो इसमें एक सात दो हजार तेईस को, एक सात दो हजार तेईस को अब अगर आप क्या है 21 वर्ष के हो रहे हैं, 1 जुलाई 2023 तक आप 21 को हो रहे हैं तो आप एलिजिबल हैं, ये आप ध्यान रखें, ठीक है।
के थर्ड पेपर में 40 परसेंट वाला क्राइटेरिया है क्या? नहीं है, इसका कोई उल्लेख नहीं किया गया है। थर्ड पर पेपर में 40 वाला उल्लेख नहीं किया गया है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और बताएं, एक साथी कह रहे मेरे सेट में 112 थे, कि सेट में कितने थे वो ये यहाँ नहीं पूछते भी कितने थे। अभी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं Assistant Professor में, ठीक है। और कोई और किसी भी प्रकार के क्वेश्चन है, क्योंकि हम क्या है कि आज ठीक सात बजे पेपर थर्ड है, इस पे पूरी सूचना लेकर, पूरा एक रूपरेखा लेकर, प्रभावी आपके पास ढांचा लेकर, एक टाइम टेबल लेकर मैं आ रहा हूं, और उसमें उसी को फॉलो करोगे, टेलीग्राम पे मैं डाल दूंगा। हालांकि हम टेस्ट सीरीज भी शुरू कर रहे हैं, हमने बैच भी स्टार्ट कर लिए हैं, पर अगर आप चाहते हैं कि हमें नहीं जुड़ना, फिर भी आप घर पे बैठ के उस शेड्यूल को फॉलो करके स्टडी कर सकते हो, तो आप उससे जरूर जुड़े, ठीक है। और और कोई? हाँ जी, हाँ, लगभग लगभग आपके क्वेश्चन हो गए हैं। एक कह रहे हैं सर ओबीसी में 50 परसेंट वाले जनरल सीट पे चयन हो सकता है क्या? हाँ, ये अच्छा क्वेश्चन है, मुकेश जी का है। देखिए ओबीसी में 50 परसेंट वाले जनरल पे चयन नहीं होंगे, कारण कि आपको पहले ओबीसी का फायदा ले रहे हो, फिर आप जनरल कैसे बन जाओगे, ठीक है। जनरल नहीं, पर आप अपनी कैटेगरी में बेस्ट लेके आइए ना। जब आप जनरल से ऊपर चले जाओगे मान लीजिए ये, तो आप ओबीसी में आओ जनरल में आओ, क्या फर्क पड़ता है? आपको तो सीट चाहिए, आपको मिलेगी। स्वाभाविक सी बात है कि जनरल की कट ऑफ से ऊपर जब जाओगे तो ओबीसी में चयन तो सौ प्रतिशत होना है, तो ये तो सोचने की जरूरत ही नहीं है, है ना। और कोई साथी? क्या अक्टूबर में ही एग्जाम होगा? बिल्कुल निश्चित तौर पे अक्टूबर में ही एग्जाम होगा। कारण ये कि इलेक्शन ईयर है, अब किसी भी तरीके से इस एग्जाम को हिलाया नहीं जाएगा। पूरा झोंक दीजिए अपनी ताकत, आप में जितनी भी ताकत है पूरी अच्छी तरह से झोंक दीजिए, ठीक है। ये जो क्वेश्चन कर रहे हैं कि पीजी कंप्लीट है, नेट सेट नहीं है, वो मैंने पहले बता दिया, आप दोबारा वीडियो को देख लीजिएगा, कंप्लीट मैंने बातें बता दी है। आपका रिवीजन अभी क्या है कि लेट आई है तो ये रिवाइज हो रहा है, तो आप इसको देख लें, ये सारी योग्यताएं अपनी रहेगी, ठीक है साथियों। सात बजे हम पेपर थर्ड पे बात करते हैं, डिटेल में बात करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।